नमस्कार दोस्तों, tiwari classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में ignou के MHD प्रोग्राम के सब्जेक्ट mhd 7 भाषा विज्ञान और हिंदी भाषा, इसी का इकाई 3 भाषा विज्ञान की पाश्चात्य परंपरा, इस बारे में चर्चा करेंगे। इसके पहले के वीडियो में भारतीय भाषा चिंतन, इस बारे में चर्चा की जा चुकी है। अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाके आप देख सकते हैं। साथ ही MHD प्रोग्राम के जो दूसरे सब्जेक्ट है उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। आज के इकाई की रूपरेखा का अगर बात करें तो जो हमें पढ़ना है तो वो है भाषा विज्ञान का सूत्रपात, अर्थात ये भाषा विज्ञान का सूत्रपात कैसे हुआ, कहाँ हुआ और किसने किया। हमें पढ़ना है तुलनात्मक भाषा विज्ञान, जिसमें भाषाओं का वर्गीकरण और ध्वनि परिवर्तन और नियम, इसे भी पढ़ना है। वैसे ही ऐतिहासिक भाषा विज्ञान, इसे पढ़ना है। और जो अंतिम टॉपिक है वो है भाषा परिवर्तन, जिसके अंतर्गत ध्वनि परिवर्तन, अर्थ परिवर्तन और संरचना परिवर्तन, इन टॉपिक्स को देखना है। अगर विगत परीक्षाओं का बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि हर परीक्षा में एक ना एक प्रश्न जरूर आता है। जैसे अगर कुछ प्रश्न का उदाहरण लिया जाए तो आप देखेंगे कि ऐसे प्रश्न आया हुआ है कि भाषा विज्ञान का अर्थ स्पष्ट करते हुए तुलनात्मक एवं ऐतिहासिक भाषा विज्ञान का अंतर बताइए। वैसे ही भाषा परिवर्तन के प्रकार तथा कारणों पर विचार कीजिए ना। वैसे ही आप देखेंगे कि ऐतिहासिक भाषा विज्ञान क्या है, इसे स्पष्ट करते हुए भाषा परिवर्तन के बारे में बताइए। तुलनात्मक भाषा विज्ञान का प्रारंभ कैसे हुआ और इसका भाषा विज्ञान में क्या योगदान है, अर्थात घुमा घुमा के यही टॉपिक्स पर क्या है प्रश्न पूछा ही जाता है। तो इस वीडियो को देखने से आपका सारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि भाषा विज्ञान का सूत्रपात कहाँ हुआ, किसने किया, कब हुआ, है ना। भाषा विज्ञान एक आधुनिक चिंतन की संकल्पना है जिसका सूत्रपात सर विलियम जोन्स ने संस्कृत, लैटिन और ग्रीक भाषाओं के तुलनात्मक अध्ययन से प्रारंभ किया। अर्थात इसके जो संस्थापक है वो हो गए सर विलियम जोन्स, और इन्होंने तुलनात्मक अध्ययन तीन भाषाओं का किया, संस्कृत, लैटिन और ग्रीक। ठीक है, भारत में भाषा वैज्ञानिक चिंतन के रूप में शिक्षा, निरुक्त, व्याकरण आदि का प्रचलन तो अधि प्राचीन काल से रहा है, किंतु आधुनिक भाषा विज्ञान की रूपरेखा पाश्चात्य चिंतन की ही देन है।
भाषा चिंतन की परंपरा आधुनिक एवं बिल्कुल नई नहीं है। प्राचीन काल से ही यह चिंतन का विषय रहा है। भाषा के अध्ययन का आरंभ सर्वप्रथम यूनान में हुआ। आप जानते हैं कि प्राचीन टाइम में यूनान क्या था, ये सब के लिए बहुत ही प्रसिद्ध था। सुकरात, प्लेटो, अरस्तु आदि विचारकों ने भाषा चिंतन को प्रश्रय दिया। आधुनिक परिप्रेक्ष्य में भाषा विज्ञान का सूत्रपात अमेरिकी भाषा वैज्ञानिक ब्लूमफील्ड तथा जेनेवा स्कूल के फर्डिनेंड द सस्यूर से माना जाता है। तो ये ब्लूमफील्ड और सस्यूर दोनों ही काफ़ी प्रसिद्ध थे और उन्होंने इस दिशा में महत्वपूर्ण कार्य किया है। इस युग में भाषा को अर्जित वस्तु मानकर समाज में उपस्थित भाषिक परिवर्तनों को ग्राही माना गया तथा व्याकरण को प्रमुखता देने की आवश्यकताओं से इनकार किया गया। पहले तो ऐसा माना जाता था कि व्याकरणिक शुद्धता होना जरूरी है, है ना, इसमें ज़्यादा परिवर्तन नहीं किया जाता था, लेकिन इस सिद्धांत के अनुसार जो समाज में जो परिवर्तन है उसको स्थान दिया गया। साथ ही ध्वनि और अर्थ को भाषा के क्रमशः बाह्य और आंतरिक तत्वों के रूप में मानते हुए पृथक अध्ययन पर गौर किया गया। भाषाओं का अध्ययन अब पद से आगे बढ़कर वाक्य और वाक्य से भी आगे प्रोक्ति तक पहुंच गया। पहले ये माना जाता था कि भाषा की जो सबसे बड़ी इकाई है वो है वाक्य, लेकिन अब क्या है, वाक्य से भी आगे प्रोक्ति तक ये पहुंच गया है। भाषा विज्ञान की पाश्चात्य परंपरा में आधुनिक भाषा विज्ञान के अंतर्गत किसी एक भाषा के अध्ययन के विज्ञान की संकल्पना नहीं है, बल्कि ये भाषा विज्ञान किसी भी भाषा पर समान रूप से लागू है। अर्थात इसमें क्या है कि कोई एक भाषा का बात नहीं होता है, इसमें एक साथ में ही कई भाषाओं को या फिर बोल सकते हैं कि किसी भी भाषा पर यह समान रूप से लागू है। अतः भाषा विज्ञान के अंतर्गत विभिन्न अध्ययन पद्धतियों को अपनाया गया। विभिन्न अध्ययन पद्धति अर्थात ये ऐतिहासिक पद्धति हो सकता है, तुलनात्मक पद्धति हो सकता है, वर्णनात्मक पद्धति हो सकता है, संरचनात्मक या व्यवहारिक पद्धति भी हो सकती है। ठीक है, तुलनात्मक भाषा विज्ञान ये इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है, है ना। इससे आप देखे हैं कि विगत परीक्षाओं में काफ़ी प्रश्न पूछा गया है, तो इसको हम लोग अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। तो जैसे तुलनात्मक भाषा विज्ञान, तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि इसमें दो या दो से अधिक भाषाओं की पारस्परिक तुलना की जाती है। ये देखा जाता है कि इन भाषाओं के बीच में क्या समानताएं हैं और क्या विभिन्नताएं हैं, है ना। तो ये इन सबों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। तो आधुनिक भाषा विज्ञान का प्रारंभ ही तुलनात्मक भाषा विज्ञान से माना जाता है। तुलनात्मक का अर्थ है दो या दो से अधिक भाषाओं की पारस्परिक तुलना। इसमें दो या अधिक भाषाओं का समकालीन परिप्रेक्ष्य में अध्ययन होता है। जिन भाषाओं की परस्पर तुलना की जाती है उनका अध्ययन एक निश्चित कालखंड के भीतर किया जाता है। तुलनात्मक भाषा विज्ञान के अंतर्गत ऐतिहासिक भाषा विज्ञान पद्धति की भी सहायता अंतर्निहित है, अर्थात ऐतिहासिक भाषा पद्धति उसका भी सहायता लिया जाता है। जब दो या अधिक भाषाओं या बोलियों की तुलना करते हैं तो उन दोनों ही भाषाओं के उद्गम, भाषा के स्वरूप का भी पता चलता है। अतः इस नई भाषा की जानकारी ही भाषा का पुनर्निर्माण कहलाता है। अर्थात ये भी काम हो जाता है कि ये तुलनात्मक पद्धति से भाषा का पुनर्निर्माण भी हो सकता है। आधुनिक भाषा विज्ञान की तुलनात्मक पद्धति का प्रारंभ 1786 में सर विलियम जोन्स द्वारा संस्कृत, ग्रीक, लैटिन भाषाओं के तुलनात्मक अध्ययन से हुआ। इसी तुलनात्मक पद्धति के कारण भाषा विज्ञान को कॉम्पैरेटिव फिलोलॉजी या फिर साइंस ऑफ लैंग्वेज या लिंग्विस्टिक यही नामों से जाना जाता है। 19वीं शताब्दी का काल तुलनात्मक भाषा विज्ञान का स्वर्ण काल रहा है। इस युग के प्रसिद्ध भाषाविदों में रास्क, ग्रीम, स्लाइखट, ब्रुकमैन आदि ने तुलनात्मक पद्धति में अमूल्य योगदान दिया। चूँकि इस भाषा विश्लेषण पद्धति का सूत्रपात संस्कृत भाषा की तुलना से हुआ है, अतः इस पर मैक्स मूलर कहते हैं कि तुलनात्मक भाषा विज्ञान की एकमात्र दृढ़ आधारशिला संस्कृत है। संस्कृत के ज्ञान के बिना तुलनात्मक भाषा विज्ञान वैसा ही है जैसे गणित के ज्ञान के अभाव में ज्योतिषी, है ना। अर्थात ज्योतिषी के जानकारी के लिए गणित का ज्ञान होना आवश्यक है। ठीक उसी तरह से अगर ये तुलनात्मक भाषा विज्ञान का बात किया जाए तो संस्कृत का ज्ञान अत्यावश्यक है।
आप ये भी जानते हैं जो संस्कृत है तो हमारे भारतवर्ष की ये प्राचीनतम भाषा है और भारतवर्ष की अधिकतम भाषाएं संस्कृत भाषा से ही उत्पन्न हुई मानी जाती है, है ना। तो ये क्या है, मूल भाषा है, है ना। अगर हिंदी का भी विकास का बात करें तो हिंदी में भी आप जानते हैं कि पहले था संस्कृत, फिर संस्कृत से ही पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश और अपभ्रंश से हिंदी ना, इस क्रम में हिंदी का विकास हुआ है। तो क्या हो गया कि संस्कृत काफ़ी महत्वपूर्ण भाषा रहा है। भाषा विज्ञान के इस पद्धति में वर्णनात्मक एवं ऐतिहासिक दोनों ही पद्धतियों की आवश्यकता होती है। अतः ये पद्धतियां भी भाषा विज्ञान की आधारभूत पद्धतियां हैं, है ना। वर्णनात्मक पद्धति और ऐतिहासिक पद्धति दोनों काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तुलनात्मक भाषा पद्धति के द्वारा भाषा के सभी अंगों का तुलनात्मक अध्ययन किया जा सकता है। तुलनात्मक भाषा विज्ञान के लिए भौगोलिक संदर्भ के साथ ही ऐतिहासिक और सांस्कृतिक घटनाओं का भी ज्ञान होना अपेक्षित है। भाषाओं की इस तुलना में ध्वनि, शब्द और व्याकरण की समानताओं का पता लगाते हैं। उदाहरण स्वरूप संस्कृत, लैटिन, ग्रीक, आयरिश, अगर चार भाषाओं का उदाहरण लेते हैं और कोई शब्द को देखते हैं कि किस तरह से ये फिट बैठता है। जैसे अगर माता शब्द को ले लें तो संस्कृत में इसे मातृ कहते हैं, लैटिन में मातेर, ग्रीक में मेतेर और आयरिश में माथिर। तो आप देख पा रहे हैं कि इसमें मूल शब्द में काफ़ी समानताएं हैं। वैसे ही अगर पिता इस शब्द को लें तो संस्कृत में इसे पितृ कहते हैं, लैटिन में पेतेर और ग्रीक में पतेर। तो इसमें भी काफ़ी समानताएं दिखाई देती है। तो इस तरह से तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। इस आधार पर हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि ये भाषाएं एक ही परिवार की रही है। तुलनात्मक भाषा विज्ञान के द्वारा इसका विश्लेषण कर इसके मूल शब्द तक पहुंचा जा सकता है। इसी आधार पर कई भाषाओं को एक पारिवारिक मूल की भाषा माना जा सकता है। भारत में तुलनात्मक भाषा विज्ञान का आरंभ डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी, डॉक्टर सुकुमार सेन आदि के प्रयत्नों से प्रारंभ हुआ। कोलकाता विश्वविद्यालय में इसे पर्याप्त अवसर मिला तथा एक नया विभाग तुलनात्मक विश्लेषण से संबंधित खोला गया। इस तरह से भाषा विज्ञान का जो तुलनात्मक अध्ययन है तो वो भारत में भी प्रारंभ हुआ, जिसमें डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी और डॉक्टर सुकुमार सेन की महत्वपूर्ण भूमिका है।
भाषाओं की भिन्नता दर्शाने के लिए तुलनात्मक पद्धति का उपयोग तो होता ही है, उसकी समानता को भी तुलनात्मक पद्धति से ही निर्धारित किया जाता है। तुलनात्मक भाषा विज्ञान का विशेष महत्व है। भाषा का पारिवारिक वर्गीकरण इसी पद्धति की देन है। विश्व की विभिन्न भाषाओं के बीच का संबद्धता का ज्ञान तुलनात्मक विश्लेषण से प्राप्त होता है। इसी आधार पर भाषा शिक्षण और अनुवाद के लिए पर्याप्त सामग्री जुटाने का काम तुलनात्मक भाषा विज्ञान के द्वारा होता है। वस्तुतः तुलनात्मक भाषा विज्ञान वास्तव में भाषा विज्ञान की शुरुआती विश्लेषण पद्धति है तथा इस पद्धति से भाषा की आंतरिक संरचना का अध्ययन विश्लेषण किया जाता है। अन्य भाषाओं के संदर्भ में ये अत्यंत उपयोगी है, जो भाषा का पारिवारिक वर्गीकरण, भाषा शिक्षण एवं अनुवाद के लिए अपनी महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था स्थापित करती है। आप जानते हैं कि अनुवाद के लिए हमें क्या होता है, दो या दो से अधिक भाषाओं का ज्ञान रहना आवश्यक होता है। तो अगर तुलनात्मक तुलनात्मक पद्धति से अध्ययन किया जाए तो ये काम काफ़ी सहज हो जाता है। हाँ, तो बहुत सारी खूबियाँ हैं और इन खूबियों के साथ साथ कुछ दोष भी होगा ही। तो वही बताया जा रहा है कि तुलनात्मक पद्धति का दोष यह है कि इसके द्वारा भाषा विज्ञान के काल का निर्धारण एवं निश्चित निर्णय नहीं किया जा सकता है। ये थोड़ा सा क्या है, इसमें कमी है, ठीक है। अब हम लोग जो महत्वपूर्ण टॉपिक है भाषाओं का वर्गीकरण, ये समझेंगे। हाँ, इसमें हम लोग पहले देखेंगे वो है पारिवारिक वर्गीकरण। आप जानते हैं कि विश्व की जो समस्त भाषाएं हैं उसको अगर हम लोग कैटेगोराइज करें, है ना, तो पाएंगे कि 10 बड़े भाषा परिवार के अंतर्गत सबों को कैटेगोराइज किया जा सकता है। भारतवर्ष का बात करें तो भारतवर्ष में भी चार भाषा परिवार आपको देखने मिल जाएंगी, है ना। तो भारत में आप जानते हैं बहुत बड़ा देश है, है ना, अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग भाषाएं बोली जाती है, है ना। उत्तर में हिंदी, बांग्ला, पंजाबी, गुजराती आदि, वैसे ही दक्षिण में तमिल, तेलुगु, कन्नड़ आदि। पूरब या उत्तर पूर्वी भारत का बात करें तो यहाँ पर भी खासी, मणिपुरी ना, ये भाषाएं बोली जाती है। तो इन सभी भाषाओं को अगर किया जाए तो चार भाषा परिवारों में बांटा जा सकता है। भारोपीय भाषा परिवार, द्रविड़ भाषा परिवार, आस्ट्रिक भाषा परिवार और चीनी तिब्बती भाषा परिवार, है ना।
आगे जब विश्व की भाषाओं को देखेंगे तो उसमें इन भाषाओं में भी क्या-क्या भाषाएं सम्मिलित है उसको भी हम लोग देख लेंगे, है ना। अगर मोटे तौर पर आप समझें तो भारोपीय भाषा परिवार है तो इसमें हिंदी, संस्कृत, भोजपुरी से लेकर, है ना, बहुत सारी भाषाएं इसमें आती है। और द्रविड़ का बात करेंगे तो जो दक्षिण भारत की भाषाएं हैं अर्थात तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम ये सब। और आस्ट्रिक परिवार का बात करें तो जो आदिवासी लोगों की भाषाएं हैं, है ना, मुंडारी भाषाएं हैं, ये सब आ जाता है इसमें। और चीनी तिब्बती भाषा का बात करें तो जो मणिपुर या नागालैंड उस क्षेत्र में जो बोला जाता है ना, वो सब आ गया इसके अंतर्गत। ठीक है, तो हम लोग देखेंगे इसको भी वन बाय वन। तो पूरा विस्तृत अध्ययन के आधार पर पूरा भाषा वैज्ञानिकों ने विश्व की भाषाओं को 10 प्रमुख भाषा परिवार में बांटा है। वैसे ही उसका पहला है भारोपीय परिवार, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी, रूसी, संस्कृत सब आता है, है ना। द्रविड़ भाषा परिवार में तमिल, तेलुगु ये भाषाएं, चीनी तिब्बती में चीनी भाषा भी, है ना। मलय पॉलिनेशियन, इसमें मलय भाषा या फिर भारत की जो आस्ट्रिक भाषाएं हैं, है ना, ये आती है। वैसे ही सामी हामी, इसके अंतर्गत अरबी, हिब्रू, उत्तर अमेरिकी भाषाएं ये सब सम्मिलित है, है ना। वैसे ही दक्षिण भारतीय भाषाएं बांडू आदि है, जापानी, कोरियन भाषाएं हैं। वैसे ही यूरल क्या है अल्टाइक भाषाएं, जिसके अंतर्गत तुर्की, हंगेरी, फिनिश ये सब भाषाएं हैं। अमेरिकी भाषाएं हैं जिसमें एस्किमोस, एजटेक आदि भाषाएं हैं। तो इस तरह से है। वैसे ही अगर इन भाषाओं का वर्गीकरण दूसरे तरह से किया जाए, जैसे आकृति मूलक वर्गीकरण का अगर बात करें तो ये भी किया जा सकता है। इस तरह के वर्गीकरण में पदों और वाक्यों की रचना एक सी होती है, है ना। ये देखा जाता है कि किन किन भाषाओं के पदों और वाक्यों की रचना एक सी होती है और उसी हिसाब से इसको कैटेगराइज किया जाता है या फिर वर्गीकृत किया जाता है। तो आकृति मूलक वर्गीकरण के भी दो भेद हैं, एक योगात्मक और एक अयोगात्मक। उदाहरण द्वारा ये दोनों भेद बहुत अच्छे से समझा जा सकेगा। जैसे संस्कृत में एक वाक्य का अगर उदाहरण ले, वृक्षात पत्राणि पतंति, और हिंदी में उसका अनुवाद देखें तो हिंदी में उसका अनुवाद हो गया वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। अब इन दोनों वाक्यों का अगर शब्द देखें, ये वृक्षात है ना, हिंदी में इसका अर्थ हो जाएगा वृक्ष से, अर्थात हिंदी में जब बात कर रहे हैं तो ये अलग-अलग है, वृक्ष और से, और जब संस्कृत का बात करते हैं तो ये एक साथ में ही है वृक्षात, अर्थात जो संस्कृत है ये है योगात्मक भाषा और जो हिंदी है ये अयोगात्मक भाषा। तो योगात्मक भाषाओं में संबंध और अर्थ तत्व दोनों ही एक ही दूसरे में ही क्या होता है, सम्मिलित होता है, है ना।
जहाँ एक और संस्कृत भाषा में अर्थ तत्व और संबंध तत्वों का संयुक्त रूप उपस्थित होता है, वहीं हिंदी में दोनों ही अलग रूप में उपस्थित होते हैं। अतः संस्कृत भाषा जहाँ योगात्मक है, वहीं हिंदी अयोगात्मक है ना। अब जो अगला टॉपिक है वो देख लेंगे, ध्वनि परिवर्तन और नियम। आप जानते हैं कि भाषा ये तो हमेशा क्या है, परिवर्तनशील है, है ना। और भाषा में परिवर्तन का अगर बात करें तो इसमें क्या-क्या परिवर्तन आ सकता है, तो ध्वनि में परिवर्तन आ सकता है, पद में परिवर्तन आ सकता है, वाक्य या फिर अर्थ में परिवर्तन आ सकता है। इनमें से जो ध्वनि है तो ध्वनि को भाषा की सबसे छोटी इकाई मानी जाती है ना। तो ध्वनि में क्या परिवर्तन होता है और इसका क्या असर पड़ता है भाषा परिवर्तन में, ये देखना है, है ना। तो ध्वनि परिवर्तन भाषा विकास की एक सतत प्रक्रिया है, जिसमें कभी तो ध्वनि में परिवर्तन होता है तो कभी तो बिल्कुल ध्वनियाँ ही बदल जाती है। इस प्रकार ध्वनि परिवर्तन के रूप में ध्वनियाँ अपना स्थान बदल लेती है तथा किसी अन्य ध्वनि के साथ संबंध बना लेती है। अर्थात ये सारी परिस्थितियाँ हो सकती है, है ना, ध्वनियों के बदलने में। तो ध्वनि परिवर्तन कारणों को विद्वानों ने दो भागों में बांटा है, एक आंतरिक परिवर्तन और दूसरा बाह्य परिवर्तन। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जो आंतरिक परिवर्तन है उसको वैयक्तिक परिवर्तन कह सकते हैं, व्यक्तिगत परिवर्तन कह सकते हैं, और जो बाह्य परिवर्तन है ये कॉमन पूरा समुदाय के द्वारा किया गया परिवर्तन है, है ना। तो व्यक्तिगत परिवर्तन व्यक्ति के ग्रहण और प्रयोग से संबंधित होता है। अर्थात व्यक्तिगत कारणों में कुछ विशेष कारण हैं, जैसे लिपि दोष या फिर विदेशी ध्वनियों का प्रभाव, भावावेश, अज्ञान या अशिक्षा, बलाघात, बोलने की तीव्रता आदि। अर्थात ये व्यक्तिगत दोष है, है ना। किसी का उच्चारण में कोई प्रॉब्लम हो रहा है या फिर वो कहीं विदेश में रह के आया है या दूसरे क्षेत्र में रह के आया है और अब अपने भाषा में उस भाषा का ध्वनि का प्रभाव पड़ रहा है, है ना। बलाघात अर्थात शब्द के किस भाग पर अधिक बल देना है, ये सब का जानकारी का अभाव है। तो इन सब कारणों से ये समस्याएं आती हैं। उच्चारण की सुविधा के लिए शब्दों के आदि, मध्य या अंत में कुछ ध्वनियाँ जोड़ भी दी जाती है। अगर जोड़ दी जाए तो इसे आगम कहते हैं। इसका विपरीत भी होता है। ऐसा भी है कि कभी-कभी सुविधा के लिए कोई शब्द से कुछ-कुछ ध्वनियों को हम लोग हटा के शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं तो उस परिस्थिति को लोप भी कहते हैं। तो ये आगम और लोप, इसके बारे में डिटेल में हम लोग बाद में बात भी करेंगे। यहाँ पे अभी कुछ उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं कि ये आगम होता क्या है, है ना। तो जैसे धर्म, तो धर्म को हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सुविधा के लिए धर्म ये कहते हैं। वैसे ही भक्त को भगत, स्वर्ग को सवर्ग, है ना, स्वप्न को सपना, है ना, ये इस तरह की उदाहरणें हो सकती है। अतः परिवर्तन एक निश्चित एवं नियमित प्रक्रिया है जो समाज के अंतर्गत अत्यंत ही सूक्ष्म एवं स्वाभाविक रूप से होती रहती है। अर्थात ये कुछ दिनों में या कुछ महीनों में ये प्रतीत होता नहीं है, ये एक निरंतर प्रक्रिया है और थोड़ा सा क्या है ना, ये स्लो प्रक्रिया है, धीरे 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 परिवर्तन होता है। बहुत सारे परिवर्तन को होने में तो सदियों तक लग जाती है, ठीक है। तो इस परिवर्तन का ज्ञान हमें तब होता है जब परिवर्तन के द्वारा भाषा में परिवर्तन परिलक्षित होने लगता है, है ना। अर्थात ध्वनियों में परिवर्तन हुआ और इसका असर क्या दिखता है कि भाषा में ही परिवर्तन ये दिखाई देने लगता है। तो ठीक है, आज के इस वीडियो को और लंबा नहीं करेंगे, है ना। इस इकाई का जो शेष पार्ट बच गया है ना, उसको हम लोग क्या करेंगे, अगले वीडियोस में देख लेंगे। जैसे अगला टॉपिक रह गया ऐतिहासिक भाषा विज्ञान, है ना, या फिर भाषा परिवर्तन, तो इन सब टॉपिक्स को अगले वीडियोस में देख लेंगे, है ना। इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।